नमेश्कार बच्चों दूसरा है चुम्बक के गुण तीसरा चुम्बक के आकर्षन का गुण चौथा बिन्दु है चुम्बक का दैशिक गुण पाँच्वा बिन्दु है आकर्षन और प्रतिकर्षन और छट्वा बिन्दु है दो विपरीत ध्रूमों का युग्म में होना बच्चों हमने भाग A में बहुत सी बाते की थी जिसमें हमने चुम्बक की खोज कैसे हुई ये जाना था चुम्बक क्या है ये जाना था अब हम जब जान चुके हैं ये सारी बाते तो आज हम जिन गुनों की बात करने वाले हैं उसके लिए हमें कुछ क्रिया कलाब करके देखने हैं और इन क्रिया कलाब को करने में आपको बहुत मजाएगा तो चलिए हम शुरू करते हैं क्रिया कलाब एक से इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए? देखिए तो आवश्यक सामगरी है आपके आसपास से जो straw है, blade है, लकडी है, rubber, plastic, कुछ काच के टुकडे हो सकते हैं, कुछ इसमें धातू हो सकते हैं, कुछ मिश्र धातू जैसे पीतल है, कोबाल्ट है, निकेल है, लोहा है, स्टील है, इससे बनी हुई वस्तुएं आप ले सकते हैं. इसमें कुछ और पदार्ग भी ले सकते हैं, जैसे नमक, जो आसानी से उपलब्ध है, शक्कर, और इन सब के अलावा आपको लेना है एक शक्तिशाली चुम्बक. चलिए, ये हमारी सामगरी अगर इखटी हो गई है, तो हम इसकी विधी पर बात कर लें. इसकी विधी कैसी है? देखिए तो, पहला है कि हमको क्या करना है एक लकडी की टेबल पर. लकडी की टेबल क्यों कहा गया है, बच्चों, आप समझ गया होंगे. क्योंकि अगर हम धादू की टेबल लेंगे, तो हमारा चुम्बक जो है, वहाँ उतने अच्छे से ये बात हमको जो विधी करनी है, ये नहीं कर पाएगा. है ना? तो हम क्या करेंगे इसे? लकडी के टेबल पर ही करेंगे. वहाँ पर एक कागज बिचाईए. उस कागज के ऊपर इन सारी वस्तूओं को थोड़ी थोड़ी दूरी पे आप रख दीजे. अब जो आपका शक्तिशाली चुम्बक है, उसे बारी बारी से उन सभी वस्तूओं के पास लाईए. ठीके? और आप चुम्बक का प्रभाव देखकर, आपके किताब में एक सार्णी दी गई है, तेरा दशमलों एक में, उसे अपनी कॉप्पी में बनाकर उस सार्णी को आपको पूरा करना है. तो वो सार्णी कैसी है? इस तरह है. इसमें क्या-क्या लिखाया है? सारलक्रमांक है, वस्तू का नाम है, वो वस्तू आकरशित होती है. तो वो पदाद क्या होगा? चुम्बकिया. और अगर वो आकरशित नहीं होती है, तो वो पदाद को आप लिखेंगे अचुम्बकिया पदाद. जैसे यहां देखिए, स्ट्रॉ जो है, वो प्लास्टिक की बनी होती है. है ना? तो वो आकरशित होगी क्य नहीं होगी तो आप उसके निश्कर्ष में क्या लिखेंगे कि वो पदाद जो है वो क्या है वो वस्तु जो है वो अचुम्बक्य है ठीक है अगर आपने ब्लेड लिया तो ब्लेड जो है वो चुम्बक्य और आकरशित होगा तो वो क्या कहलाएगा हाँ वो कहलाएगा चुम अंकित करें ठीक है बच्चो इस क्रीयाक अब को करने के बाद आपने जो निशकर्ष निकाला वो क्या था इसे लिखिए और इसी आधार पर पर आप चुम्बग की ये पदार्थ और अचुम्बग की ये पदार्थों की परिभाशा को भी लिखेंगे ठीक है बच्चो चलिए अब हम कुछ चुम्बक के गुनों की बात करते हैं चुम्बक में हमने पहले ही कहा था कि चुम्बक में आकर्शन का गुण होता है यह हम कैसे सिद्ध करें है इसे अगर आपको सिद्ध करना है तो उसके लिए भी इस सामगरी को इखटा कीजे आपको लेना है एक छड़ चुमबक एक सफेद कागस और कुछ लोहे का बुरादा इसमें आपको करना क्या है विदी को देखिए आप वो जो सफ प्रेद कागस आप लिए हैं उस पर लोहे के बुरादे को आप फैला देंगे ठीक है कुछ इस तरह फैलाने के बाद एक छड़ चुमबक को उसके ऊपर रख दीजे या इस तरह घुमाईए और उसको रख दीजे आपने क्या देखा बिलकुल इस तरह देखा होगा आपने देखिए इस चित्र में एक छड़ चुमबक दिखाया है जो लोहे का पूरा बुरादा था वो कहां जाके चिपक यह है देखिए तो वो आपको दिख रहा है उसके दोनों धुरूंगों पर दिख रहा है बच्चो आप खुद करके देखिए इसे ठीक है अब हमने देखा क जो दोनों सीरे थे उस पर लोहे का पूरादा सबसे अधिक मात्रा में चिपकता है जबकि उसका जो बीच का भाग है जिसे हम मध्य भाग कहेंगे उस पर लोहे का पूरादा बिल्कुल भी नहीं चिपकता तो इससे आप क्या निश्क्रश निकालेंगे इससे आप ये अब हम चुम्बक के दैशिक गुण की बात करेंगे आज हम इस दैशिक गुण पर फिर एक क्रिया कलाब करते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे एक लकडी का स्टैंड लेंगे और चड़ चुम्बक जो है उसे धागे की सहयता से लटकाएंगे लकडी के स्टैंड से हम धागे की सहयता से चड़ चुम्बक को लटकाते हैं और हम चड़ चुम्बक के बिलकुल मध्य बिंदू पर उस धागे को बांदेंगे और उसे स्वतंतरता पुर्वक लटका देंगे आप ये लटकाने के बाद देखेंगे कि चुम्बक जो है वो किस दिशा में स्थिर हो रहा है क्योंकि चुम्बक पर तो अंकित है उत्तर और दक्षिन आप देख के बताएंगे और अगर अंकित नहीं है तो भी आपको पता पड़ जाएगा है ना अब हम इसे हाथ से पकड़ कर जोर से घुमा देंगे और उसको छोड़ देंगे घुमाने के बाद आप फिर देखेंगे कि ये किस दिशा में जाकर रुका है ठिक कुछ इस तरह आपको चुम्बक को लकड़ी के स्थाइंट से बानना है दिख रहा है आपको ये आपके चित्र जो है उस्तक में भी है इसे आप निशकर्ष क्या निकालेंगे कि जब हम स्वतंत्रता पूर्वक लटकाते हैं तो चुम्बक जो है वो हमेशा उत्तर दक्षिन दिशा में स्थिर होता है दूसरी बार जो हमने उसे घुमाया और छोड़ दिया तो फिर देखा हमने तो फिर से उत्तर दक्षिन दिशा में स्थिर हो गया तो इसे निशकर्ष ये निकलता है कि चुम्बक में जो है वो दैशिक गुन जो है वो पाया जाता है ठीक है? अब इसमें हम देखेंगे कि आकर्षन और प्रतिकर्षन क्या है आकर्षन और प्रतिकर्षन के लिए भी हम एक क्रिया कलाब करेंगे आज आप बहुत सारे क्रिया कलाब कर रहे हैं और इन क्रिया कलाब को करने में आपको बहुत मज़ा आ रहा होगा वो इसलिए बच्चों क्योंकि आप जो पुस्तक में पढ़ते हैं खास कर विज्ञान में आप जितनी भी बाते पढ़ते हैं वे सारी आप सिद्ध कर सकते हैं है न तो कुछ जो हैं हम इस तरह सिद्ध कर रहे हैं जैसे हम को यह आसानी से उपलद है कुछ चीज़े हमें नहीं मिलती तो हम उन्हें सिद्ध करने में थोड़ा कठनाई होगी पर जिसे हम कर सकते हैं उस क्रिया कल आपको हम जरूर करके देखें ठीक है अब हम पढ़ेंगे आकर्शन और प्रतिकर्शन क्या है इसके लिए आवश्चेक सामगरी नोट करिए इसमे सिफसे रंख़कों करना है उसकी उथ्तरी और दक्षणी द्रूयों को पहचान कर हमें चिन्लित कर देना है अब एक छड़ चुम्पक जो है उसको अपने हाथ में रंगे उसके दोनोंBox के पास बारी बारी से उसके उन्हुमपकीय सुईयों के दोनोंगों के पास लाए और जो आप देख रहे हैं आपके आउलोकन जो है उसे आप अपने कॉपी में जो एक सार्णी दी गई है पुस्तक में उसमें लिखिए ठीक आप कुछ इस तरह आप करेंगे ये देखिए हमने हर सिरे पर वो जो दंड चुम्बक है उसे लिजा कर देखा है देख रहा है आप जो भी आप देख रहे हैं निशकर्ष आप बाद में लिखा लेंगे पहले आप अपने आउलोको लोको इस सार्णी में लिखेंगे देखिए तो क्या लिखा है यहां पर पास पास लाए गए ध्रूब ठिक उसमें देखिए चुम्बक की है सुई और छड चुम्बक इन प अपने क्या देखा क्या आकर्शित हुई या वह एक दूसरे से दूर हुई पास पास आई या दूर गई तो जो भी हो रहा है उसे आप इसमें नोट करेंगे मैंने पहला वाला करके दिखाया है देखिए उसमें क्या हो रहा है प्रतिकर्षन ठीक है दूसरा वाला दूसरे वाले में हमने लिखा है दक्षि, चुम्बकी ये सुई की दिशा है और छड़ चुम्बकी दिशा है उत्तर अब इसमें क्या होगा ये आपको नोट करना है तो आप जब ये प्रयोग को करें तो आप खुद करके देखें और आपने सारे अवलोकन इस साड़ी में नोट करते चलें जब आपका ये पूरा प्रयोग हो जाए तब आप किसी निशकर्ष पर पहुंचूंगे है ना तो वो निशकर्ष क्या होगा चलिए उसे हम देखते हैं आगे उप्रोप आवलोकन के आधार पर हमने क्या निशकर्ष निकाला बचो कि जो समांद्रू थे समान से यहां क्या मतलब है उत्तर उत्तर और दक्षिन दक्षिन है ना तो इनमें क्या होता है इनमें प्रतिकर्शन होता है और असमांद्रू जो है असमांद्रू से यहां क्या मतलब है एक तरफ अगर उत्तर है तो जैसे सुई में उत्तर है और दंट चुम्बक जो है उसमे दक्षिन है तो दोनों विपरित हो गए है ना तो ऐसे असमांदु जो है उनमें आकर्षण होता है ठीक है तो आप इसमें प्रतिकर्षण और आकर्षण के बारे में जानेंगे अब हम ये कैसे जाने कि एक लोहे की छड़ और एक चुम्बक है और उस पे कुछ लिखा नहीं ह क्या फर्क है आप कैसे पेचान करेंगे उसके लिए भी एक ख्रिया कलाब है चलिए उसे भी हम देखते हैं इसके लिए आवशक सामगरी क्या है आपको यहाँ पर दो चुम्बक लेने हैं और एक लोहे की छड़ लेने हैं अब एक चुम्बक और एक लोहे की छड़ की और लोहे की छड़ दोनों के सिरों के आप उसे पास लाइए यदि चुम्बक की जो चड़ है वो दोनों सिरों को आकरशित करती है तो वो लोहे की छड़ है परन्तु एक सिरे को वो आकरशित करती है और दूसरे सिरे को वो प्रतिकरशित करती है तो वो क्या है तो वो है च सही पहचान है तो बच्चों यह जो क्रिया कलाप है इसे आप जरूर करके देखें तब ही आपकी यह अधार्णा की प्रतिकर्शन और आकर्शन क्या है बहुत अच्छे से बनेगी ठीक है अब हम देखें कि जो दो ध्रू हैं दोनों विपरित हैं एक उत्तर है दुसरा युगमे में होना कैसे हम सिद्ध कर सकते हैं चलिए हम यहां पर देखिए क्या लिखा है मैंने यहां लेखा है कि हम कभी भी किसी वस्तु को किसी चुम्बक को अगर जैसे दंड चुम्बक है वो बीच से तूड़ गया या काट दिया हमने तो उसके हमने क्या करा इधर अगया दक्षिन तो आपको क्या लगेगा कि यह तो टूड़ गया यह तो चुम्बक नहीं है पर ऐसा नहीं होता बच्चो अगर काटकर हम दो टुकड़े करते हैं और यदि किसी छड़ चुम्बक को हम काट रहे हैं दो भागों में बाट रहे हैं तो जो दो टुकड़े ह अगर दो टुकड़े कटे हैं तो इधर उत्तर है तो यहां वाला दक्षिन की तरह काम करेगा इस टुकड़े में उत्तर और दक्षिन कहने का मतलब आप चितने चोटे टुकड़े करेंगे हर टुकड़ा एक चुम्बक होगा जिसमें आपको दो धुरू हमेशा युग में उत्तर और दक्षिन इस युग में हमेशा प्राप्त होंगे तो यह बहुत मज़िदर बात है है न वच्चो यह देखिए मैं इस तरह दिखा रही हूं आपको पहले एक बड़ा चुम्बक जिसे हमने बीच से तोड़ दिया या काट दिया देखिए दो धुरू फिर से बन देखिए मतलब कहने का कि यह हमेशा जो दो धुरू है यह युग में में ही रहते हैं तो आज आपने बहुत सारी बाते सीखी क्या-कै सिखा देख लें हमने सिखा चुम्बक की और जुम्बक की पदार्त या वस्तुए कौन सी है है ना हमने चुम्बक के धुआं की बात की उत्तर और दक्षिन हमने चुम्बक के बहुत सारे गुणों की बात की जिसमें हमने उसका दैशिक गुण देखा हमने आकर्शन और प्रतिकर्शन क्या है ये भी जाना और हमने एक बहुत मज़ेदार बात जानी कि दो विपरी ध्रू जो है वो हमेशा युग्म में ही पाए जाते हैं तो इन सारी बातों को सीखने के बाद अब आप कुछ प्रशनों का उत्तर दे पाएंगे दे पाएंगे न बच्चों? चलिए इन्हें नोट करिए और कॉपी में लिखिए पहला प्रशन पढ़िए क्या लिखा है? चुम्बक के दैशिक गुण से आप क्या समझते हैं? दूसरा प्रशन है आकर्शन और प्रतिकर्शन क्या है? तीसरा प्रशन है चुम्बक का आकर्शन के इंद्रिक कहा स्थित होता है? आपको मैंने बताया है ना? तो इन प्रिश्णों के उत्तर ढूंद कर आप अपनी कॉपी में लिखिए अभी ये पार्ट खतम नहीं हुआ है तो हम भाग दीन लेकर फिर से आपके सामने उपस्तित होंगे तब तक के लिए नमश्कार